नमस्कार, विन्ध्या टाइम्स में आपका स्वागत है और आपके साथ मैं श्रेया। Madhya Pradesh में इन दिनों काम के साथ नाम बदलने पर भी ज्यादा जोर दिया जा रहा है। मांग भोपाल के ईदगाह हिल से उठी थी, लेकिन शुरुआत हुई हबीबगंज स्टेशन से। अब लिस्ट लंबी होती जा रही है, रोज इसमें नए नाम जुड़ते जा रहे हैं। ताज़ा नाम भोपाल स्थित मिंटो हॉल यानी पुराने विधानसभा भवन और प्रदेश के सबसे बड़े शहर या और कहें कि सबसे स्वच्छ शहर इंदौर का है। जी हां, इंदौर शहर का भी नाम बदलने की चर्चा होने लगी है। भोपाल में हबीबगंज स्टेशन का नाम बदलकर रानी कमलापति किया जा चुका है। इंदौर के पातालपानी स्टेशन, बस स्टैंड और भंवरकुआं चौराहे का नाम भी बदला गया। उसके बाद अब भोपाल में पुरानी विधानसभा, जिसे मिंटो हॉल के नाम से जाना जाता है, उसका नाम भी बदलने की मांग उठ रही है। उधर इंदौर के नाम की भी चर्चा चल पड़ी है। बीजेपी के प्रदेश मंत्री रजनीश अग्रवाल ने भोपाल स्थित पुरानी विधानसभा के मिंटो हॉल का नाम शिक्षाविद सागर विश्वविद्यालय के संस्थापक सहित कई विश्वविद्यालयों के पूर्व कुलपति और संविधान सभा के उपसभापति रहे डॉक्टर हरि सिंह गौर के नाम पर करने का आग्रह मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने किया है। इस प्रस्ताव के सामने आते ही सागर क्षेत्र से आने वाले नगरीय प्रशासन मंत्री भूपेंद्र सिंह ने इसका समर्थन भी कर दिया। भूपेंद्र सिंह ने कहा कि मिंटो हॉल का नाम डॉक्टर हरि सिंह गौर के नाम पर किया जाएगा। बीजेपी की प्रदेश कार्य समिति की बैठक आज से इसी मिंटो हॉल में हो रही है। राज्य सरकार में नगरीय प्रशासन मंत्री भूपेंद्र सिंह ने इंदौर का नाम माता अहिल्या बाई होलकर के नाम पर करने का समर्थन कर दिया। उसके बाद बीजेपी के कई नेता भूपेंद्र सिंह के समर्थन में आ गए। बीजेपी के प्रदेश प्रवक्ता उमेश शर्मा ने कहा कि माता अहिल्याबाई होलकर परम शिव भक्त थीं और मां नर्मदा की उपासक थीं। देश भर में उन्होंने शिव मंदिरों का निर्माण कराया, नदियों का नदियों पर घाट, बावड़िया, तालाब और धर्मशालाएं बनवाई। हमेशा वो जनसेवा में काम करती रहीं और इंदौर पर उनका ही आशीर्वाद है कि शहर में आज भी कोई भूखा नहीं सोता। इंदौर के हर जन की आस्था माता अहिल्याबाई पर है, इसलिए शहर का नाम बदलने में कोई बुराई नहीं है। इंदौर का नाम बदलने के प्रस्ताव का कांग्रेस भी स्वागत कर रही है। देखना होगा कि नाम बदलने की जो मांग हो रही है उस पर क्या फैसला होता है।